नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। बहुत ही कम समय में आप आलू मटर इस तरह से बनाएँ तो बहुत ही अच्छा बनेगा। इसमें ना आलू उबालने की ज़रूरत पड़ती है, ना इसे कट करने की ज़रूरत होती है और बहुत ही टेस्टी बनता है, जो होटल और ढाबे को फेल कर देता है। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें। नए आलू को अच्छी तरह से धो लें और इसे छील लें। बिना छीले हुए भी आप इसे बना सकते हैं। छीलने के बाद आप इसे पानी में रखें। इसके लिए मैंने मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। इसे हम कुकर में बनाएँगे, बहुत ही जल्दी बनेगा। कुकर को गरम करें। जब तक कुकर गरम हो रहा है, इस बीच टमाटर और अदरक का पेस्ट बना लें। साथ में आप मिर्च भी पीस सकते हैं। डेढ़ से दो टेबल स्पून इसमें सरसों तेल डालें, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच पंचफोरन, एक चम्मच हल्दी। तेल गरम है, इसलिए ये चटक जाएँगे और भून भी जाएँगे। अब इसमें टमाटर का पेस्ट डालें, उसे दो तीन मिनट के लिए भूनें। इस टमाटर की ग्रेवी में आलू छिले हुए डालें। इसे भी दो तीन मिनट के लिए भूनें। टमाटर के पेस्ट में जब आलू को भूनते हैं तो उससे टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। अब इसमें फ्रेश मटर डाल दें। एक दो मिनट के लिए इन्हें भूनें। अब इसमें लहसुन, मिर्च, अदरक बड़े बड़े टुकड़े में दे सकते हैं। उसे डाल दें और दो तीन मिनट के लिए इन्हें भूनें। स्वादानुसार नमक, एक चुटकी हींग। आप छौंक के वक्त भी हींग डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार काश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर और काली मिर्च। इन्हें अच्छी तरह मिला करके एक दो मिनट के लिए भुनें और इसमें ढेर सारा धनिया पत्ता डालें, जिससे टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल दें, अच्छी तरह से इसे मिला दें। लो फ्लेम करके एक सीटी दें। कुकर छोटा है इसलिए पानी मैंने कम डाला है। अब बड़े कुकर में ज़्यादा पानी डाल सकते हैं। वो कलर बहुत अच्छा आया है। अब चम्मच की मदद से आलू को कट कर लेते हैं। सब्जी बनके तैयार हो गई है। जिस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए उतना गर्म पानी आप इसमें डाल दें। यकीन मानिए बहुत ही अच्छी सब्जी बनी है। ये सब्जी झटपट बन जाती है। आप भी एक बार ट्राई करें। इसे आप रोटी, चावल, पराठे या फिर पूरी कचौड़ी के साथ सर्व कर सकते हैं। अब ढेर सारा इसमें धनिया पत्ता फिर से डालें। अच्छी तरह से इसे मिला लें। एक चुटकी गरम मसाला और घी डाल करके ढक्कन लगा करके रखें। आप एक चुटकी कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and thanks for watching.